हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे iPhone 14 Pro Max और 15 Pro Max के अंदर क्या है डिफरेंस और आपको क्या iPhone 14 Pro Max के लिए जाना चाहिए जो काफी सस्ता मिल रहा है आजकल, या 15 Pro Max के लिए जाना चाहिए जो कि बहुत ज्यादा महँगा हो चुका है। क्या इन दोनों में एक्चुअल में कोई डिफरेंस है या फिर डिफरेंस इस वॉलपेपर का ही है सिर्फ? आइए देखते हैं फटाफट इस वीडियो के अंदर। Looks, design और बैक ग्लास का जो टाइप है फ्रॉस्टेड मैट फिनिश वाला, ये सारी चीजें जो है एग्जैक्टली सेम है 14 Pro Max और 15 Pro Max में। लेकिन जो डिफरेंस यहाँ पे है वो है मटेरियल में। 14 Pro Max और उसके पहले के सभी प्रो मॉडल्स जो है वो इस तरीके के शाइनी स्टेनलेस स्टील के साइड्स के साथ आते थे जिन पे फिंगरप्रिंट्स वगैरह काफी आसानी से पड़ जाती थी। लेकिन 15 Pro Max में एप्पल ने इस्तेमाल किया है पहली बार टाइटेनियम का। टाइटेनियम एक स्ट्रॉन्गर लाइटर मटेरियल है स्टेनलेस स्टील के मुकाबले, लेकिन एक्सपेंसिव भी है। और यहाँ पे खासियत ये भी है इस नए design की कि जैसे 14 Pro Max में ये एजेस काफी शार्प होते हैं, हाथ में चुभते हैं, 15 Pro Max में आपको ये एजेस जो है कॉन्टोर्ड देखने मिलेंगे, आपके हाथ में चुभेंगे नहीं। लेकिन इतना महँगा फोन लेने के बाद जो है लोग उसको केस के साथ ही यूज करते हैं, तो दोनों ही मॉडल्स में इस मामले में कोई फर्क नहीं रहने वाला है। लेकिन टाइटेनियम के साइड्स देने की वजह से 15 Pro Max जो है 14 Pro Max के मुकाबले 19 ग्राम हल्का है। 14 Pro Max काफी एक भारी भरकम फोन है, 19 ग्राम हल्का होना जो है ये एक पॉजिटिव चेंज है। आईपी रेटिंग वगैरह सारी चीजें एक्जैक्टली सेम है, इसमें कोई फर्क नहीं है। लेकिन फर्क ये है दोस्तों कि यहाँ पे जो 14 Pro या Pro Max के अंदर ये साइलेंट स्विच आता था जिसको टॉगल करके आप फोन को साइलेंट या फिर साइलेंट से बाहर निकाल सकते थे, उसकी जगह 15 Pro Max के अंदर या 15 Pro के अंदर आपको ये एक्शन बटन देखने मिलने वाला है जो कि बिल्कुल Apple Watch Ultra जैसा रहेगा। और इसके अंदर मल्टीपल फंक्शंस आपको देखने मिलेंगे। आपको वॉइस मेमो को ऑन करना है तो वो कर सकते हो, कोई शॉर्टकट रन करना है तो वो कर सकते हो, Camera ओपन कर सकते हो, साइलेंट बटन का भी काम इससे आप ले सकते हो। लेकिन कोई भी एक चीज जो है एक टाइम पे काम करेगी इस पे, तो ये यूजफुल हो सकता है। हर एक इंसान अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज कर सकता है। Display के अंदर दोस्तों कोई फर्क नहीं है, वही 6.1 इंचेस का Display प्रो मॉडल के लिए और 6.7 इंचेस का Display प्रो मैक्स मॉडल के लिए। Display की ब्राइटनेस भी सेम है, वही प्रोमोशन का Display है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाला। Display का रेजोल्यूशन भी एक्जैक्टली सेम है, कॉन्ट्रास्ट रेशियो सारी चीजें सेम है, बट डिफरेंस ये है कि 15 Pro और Pro Max में 14 Pro Pro Max के मुकाबले स्लाइटली पतले बेजल्स आपको देखने मिलेंगे। अब एक मेजर डिफरेंस दोनों डिवाइसेस के अंदर है, वो है टाइप सी और lightning पोर्ट वाला। तो 14 Pro Pro Max के अंदर आपको ये lightning पोर्ट देखने मिलता है जिससे आप ज्यादा कुछ तो नहीं कर सकते, लेकिन 15 Pro और Pro Max के अंदर आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है और ये USB 3.0 स्पीड सपोर्ट करता है। और ट्रांसफर स्पीड की बात करें तो 10 जीबी पर सेकंड की स्पीड आपको देखने मिलेगी इसमें। ये काफी हेल्पफुल रहेगा कई मामलों में, आप पेन ड्राइव वगैरह कनेक्ट कर पाएँगे, एक्सटर्नल एसएसडीज भी, डेटा ट्रांसफर आसान और फास्ट हो जाएगा, रिवर्स चार्जिंग कर पाएँगे आप वायर्ड तरीके से दूसरे डिवाइसेस को। और सबसे अच्छी बात यह है कि एक्सटर्नल डिवाइस पे आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएँगे iPhone 15 Pro Max से डायरेक्टली सेव जाके जो है एक्सटर्नल डिवाइस पे होगा। ये 14 Pro Max के साथ पॉसिबल नहीं है और इसमें एक नई Camera कैपेबिलिटी भी सामने निकल के आती है इस वजह से। Camera कैपेबिलिटी तो आगे बताऊँगा, अभी यहाँ पे Performance समझ लेते हैं। 14 Pro Max में आता है A16 बायोनिक चिपसेट, जबकि 15 Pro Max के अंदर इन्होंने दिया है A17 Pro चिपसेट। साथ ही सिक्स जीबी का रैम अब हो चुका है एट जीबी का रैम। तो ये एक्स्ट्रा जो प्रोसेसिंग पावर है और एक्स्ट्रा रैम है ये बहुत लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप फोन को रखते हो तो आपके लिए यूजफुल रहेगा, या एक्चुअली आप मूवी वगैरह इससे बनाते हो तब भी यूजफुल रहेगा। ये बेंचमार्क्स के अंदर जो डिफरेंसेस है वो आगे आने वाले दिनों में जब हम प्रॉपर फुल कंपेरिजन करेंगे तब आपको देखने मिलेंगे। बैटरी से एक्सपेक्टेड ये था दोस्तों कि काफी मेजर डिफरेंस रहने वाला है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा कुछ भी नहीं है। एप्पल की वेबसाइट साफ तौर पे हमको बताती है कि video playback time, stand by time, सारी चीजें जो है 14 Pro Max, 15 Pro Max के अंदर एग्जैक्टली सेम है, बैटरी के अंदर कोई डिफरेंस नहीं है। Charging Speeds के ऊपर भी अगर नजर डालते हैं तो अकॉर्डिंग टू एप्पल यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन फ्यूचर में हम टेस्ट करके जरूर देखेंगे कि चार्जिंग स्पीड इंप्रूव हुई है या नहीं हुई है। Sensors के अंदर लेकिन थोड़ा सा अपग्रेड आपको देखने मिलेगा। सेकंड जनरेशन का अल्ट्रा वाइड बैंड चिपसेट आपको 15 Pro Max में मिलता है, 14 Pro Max में फर्स्ट जनरेशन का है। तो विजन प्रो जो फ्यूचर में आने वाला है वो आप लेने वाले हो तो स्लाइटली उसके लिए बेटर रहेगा 15 Pro Max। और 14 Pro Max के अंदर वाईफाई 6 आता था, इसके अंदर वाईफाई 6E आने वाला है, तो आपके पास उतना पावरफुल राउटर और वैसा इंटरनेट कनेक्शन है तो आपके लिए 15 Pro Max बेटर रहेगा इस मामले में। अब कैमरास की बात कर लेते हैं तो दोनों डिवाइसेस के अंदर एग्जैक्टली सेम Camera सेटअप आपको देखने मिलता है। वही 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है दोनों के अंदर और बाकी सारे Camera के जो रेजोल्यूशन है वो भी एग्जैक्टली सेम है। नेक्स्ट जनरेशन के जो पोर्ट्रेट्स है फोकस और डेप्थ कंट्रोल वाले आपको 14 Pro Max पे भी देखने मिल जाएंगे, 15 Pro Max में भी देखने मिल जाएंगे, तो इसमें भी डिफरेंस नहीं है। और iOS 17 के अपडेट के बाद आपको आपके 14 Pro Max में 48 मेगापिक्सल के नॉर्मल फोटोज भी एनेबल होते नजर आ जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये iOS 17 पे चल रहा है मेरा 14 Pro Max और इसमें मैक्स HEIF photo है, यानी कि नॉर्मल फोटो भी 48 मेगापिक्सल में आप ले सकेंगे। पहले वो पिक्सल बिनिंग करके कम रेजोल्यूशन पे आपको दिखाता था, लेकिन यहाँ पे एक डिफरेंस ये है कि आपको ज्यादा जूम ऑप्शन देखने मिलते हैं 15 Pro Max में। 14 Pro Max में यहाँ पे देख सकते हैं 0.5x, 1x, 2x और 3x के ऑप्शन है। ये जो 2x है दोनों डिवाइसेस के अंदर 14 Pro Max, 15 Pro Max में ये आपको डिजिटली जूम करता है, बाकी सब ऑप्टिकल जूम्स है। और 15 Pro Max में एक एडिशनल ऑप्शन आपको देखने मिलता है, वो है 5x वाला, क्योंकि इसकी जो टेलीफोटो जूम लेंस है 15 Pro Max की वो 5x वाली है। 14 Pro Max में HDR4 मिलता है, 15 Pro Max में HDR5 मिलता है। लेकिन 15 Pro Max में क्योंकि आप एक्सटर्नल डिवाइस पे रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, तो अगर वो चीज आप करना चाहते हो तो आप 4K 60 FPS में प्रोरेस वीडियोस जो है शूट कर पाएंगे 15 Pro Max पे। 14 Pro Max ये चीज नहीं कर सकता। तो मूवी बनाना चाहते हो एक्चुअल में, यूट्यूब वीडियोस नहीं मूवीज, तो 15 Pro Max आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। अब यहाँ पे Storage variants की बात करें तो दोस्तों, क्योंकि इनके अलावा ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं है दोनों डिवाइसेस में। 14 Pro Max 128 GB, 256 GB, 512 GB और 1 टेराबाइट वेरिएंट्स में आता है। ये मेरा 1 टेराबाइट वाला वेरिएंट है। और 15 Pro Max शुरू होता है 256 GB से, उसके बाद 512 और 1 टेराबाइट के तीन ऑप्शंस आपको देखने मिलते हैं। तो ज्यादा पैसे बचाना चाहते हो और 128 GB आपके लिए इनफ है तो 15 Pro Max में वो ऑप्शन होता तो बेटर होता, लेकिन इस वजह से 14 Pro Max में एक एडवांटेज हो जाता है कि एक लोअर Storage वेरिएंट भी वहां पे अवेलेबल है। अब एंड में एक ही बात बची है दोस्तों, वो है Pricing की। 15 Pro Max शुरू होता है one lakh fifty nine thousand nine hundred rupees से, तो बहुत ज्यादा महंगा कर दिया एप्पल ने पहले के मुकाबले इसको। और अगर बात करें 14 Pro Max की, तो इसका 128 GB जो वेरिएंट है, इसके आज के टाइम में कीमत है Amazon पे मैंने चेक किया one lakh twenty eight thousand rupees. और अगर आप ग्लोबल iPhone 14 Pro Max जाना चाहते हो तो मैंने सेलबरी से पता किया, उसका प्राइस है ब्रांड न्यू सील पैक का, जिसपे 12 मंथ्स की एप्पल वारंटी मिलती है one lakh five thousand rupees. और वही अगर आप 6 मंथ्स की एप्पल वारंटी वाला 14 Pro Max लेते हो तो eighty eight thousand triple nine यानी कि एटी नाइन थाउजेंड रुपीज में आपको मिल जाता है, यानी कि 40% के करीब लेस प्राइस में आपको 14 Pro Max मिल सकता है 15 Pro Max के मुकाबले। तो अगर आपके पास ऑलरेडी 14 Pro Max है तो 15 Pro Max पे जाने की जरूरत नहीं। और अगर 15 Pro Max के लिए जाना चाहते हो लेकिन वो एडिशनल फीचर्स या वो टाइटेनियम बॉडी आपकी रिक्वायरमेंट नहीं है तो 14 Pro Max जो है आपके लिए बेटर ऑप्शन हो सकता है। बाकी 15 Pro Max, 14 Pro Max के सभी के लिंक्स और मैंने जो भी कुछ बताया आपको Pricing, सभी के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में, आपको कुछ ऑर्डर वगैरह करना है तो आप कर सकते हैं, प्री बुकिंग करना चाहे 15 Pro Max की तो वो भी कर सकते हैं। और सारी चीजें एंड में जाके डिपेंड होती है आपके शौक के ऊपर, आपकी जेब के ऊपर। अगर वो तगड़ी है तो फिर तो आप कुछ भी ले सकते हैं। तो आप बताइए दोस्तों, ज्यादा कौन सा आपको वैल्यू फॉर मनी लग रहा है फिलहाल? बाकी तो हम फुल कंपैरिजन, Camera कंपैरिजन करके देखेंगे एक्चुअल में कितना फर्क आया दोनों में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.